अब खबर आपको शिमला से बताते हैं। शिमला में CWC की बैठक हो सकती है, इसकी जानकारी दे रही हमारे संवाददाता अंकुश डोभाल।
पहाड़ों की रानी और Himachal प्रदेश की राजधानी शिमला आने वाले कुछ दिनों में राष्ट्र राजनीति का केंद्र बनकर उभरने वाली है। एक तरफ जहां Himachal प्रदेश में साल के अंत में विधानसभा चुनाव है, तो वहीं दूसरी तरफ खबर यह भी है कि Himachal प्रदेश की राजधानी शिमला में congress working committee की बैठक का आयोजन किया जा सकता है। ये बैठक जून के महीने में होना प्रस्तावित है, हालांकि इस पर अभी आखिरी मोहर लगना बाकी है। उदयपुर में चिंतन शिविर के बाद कांग्रेस एक्टिव मोड में नजर आ रही है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि देश भर में कांग्रेस की स्थिति कुछ ठीक सी नहीं है, लेकिन इस बीच यहां समझने वाली बात यह भी है कि बात अगर Himachal प्रदेश की की जाए तो Himachal में कांग्रेस की स्थिति कुछ बेहतर नजर आती है। इस बेहतर और मजबूत स्थिति को Himachal Congress सत्ता परिवर्तन में बदलने की कोशिश करती हुई नजर आ रही है, लेकिन क्या ये मजबूती सत्ता परिवर्तन करा पाएगी या नहीं, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। जहां एक ओर बीजेपी लगातार अपने बड़े चेहरों के जरिए कार्यकर्ताओं और नेताओं में जोश भरने का काम कर रही है, तो वहीं दूसरी ओर बात अगर कांग्रेस की की जाए तो कांग्रेस इस मामले में कुछ हद तक बैकफुट पर नजर आ रही थी। इस बीच congress working committee की बैठक शिमला में होने की खबर से न केवल कार्यकर्ताओं में जोश है बल्कि नेता भी उत्साहित नजर आ रहे हैं। congress working committee की बैठक शिमला में होने से केंद्रीय चेहरे Himachal प्रदेश की राजधानी में नजर आएंगे और अगर ये चेहरे राजधानी में नजर आते हैं तो इससे कार्यकर्ताओं और नेताओं को फायदा मिलेगा, जिससे कांग्रेस की सत्ता वापसी की राह कुछ हद तक आसान हो सकेगी। बीजेपी 31 मई के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में राजधानी शिमला से राष्ट्रीय स्तर का जश्न मनाने जा रही है। बीजेपी लगातार कांग्रेस पर बाउंसर पर बाउंसर से प्रहार करती है, लेकिन इस बीच congress working committee की यह बैठक भी Himachal प्रदेश बीजेपी के लिए एक गुगली की तरह है। हालांकि congress working committee की इस बैठक से संगठन को तो फायदा मिलेगा, लेकिन क्या इस बैठक से सत्ता वापसी की राह आसान होगी या नहीं, ये समय बताएगा, क्योंकि समय बलवान है और जनता महान। कैमरा पर्सन राजा के साथ अंकुश डोभाल, Janta TV, दिल्ली।